दोस्तों आज तक मैंने आपको जितनी भी स्ट्रेटजीज बताई हैं वो सारी की सारी नॉन डायरेक्शनल हैं। नॉन डायरेक्शनल का मतलब बेसिकली एक स्ट्रैंगल आप कह सकते हो। जब आप कॉल एंड पुट साथ में बेचते हो, स्ट्रैंगल स्ट्रेडल ऐसा करते हो और एक फिक्स स्टॉप लॉस रखते हो दोनों के लिए, तब आप नॉन डायरेक्शनल खेलते हो। तो उसमें क्या होता है, उसमें एक ही चीज़ सबसे बड़ी आपको दिक्कत देती है, जब भी ट्रेंडिंग डेज आते हैं, मार्केट ऊपर बहुत तेज़ी से जाता है या फिर बहुत तेज़ी से नीचे जाता है। जब भी मार्केट एक रेंज में बंद हो जाता है तब आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिलता है। लेकिन ऐसा होता है कि सेवेंटी परसेंट डेज तो आपके नॉर्मल होते हैं रेंज बाउंड, लेकिन जो आपके thirty percent thirty five percent जो डेज रहते हैं वो ट्रेंडिंग फंस जाते हैं। तो इसे एनकाउंटर करने के लिए मेरे पास एक बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी है। तो हम लोग करेंगे क्या, बेसिकली हम लोग non directional and directional strategy को मिक्स करेंगे। हम लोग एक नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटजी पे काम करेंगे, एक डायरेक्शनल स्ट्रेटजी पे काम करेंगे और क्वांटिटी मैनेजमेंट कुछ इस तरीके से करेंगे जिससे कि आपको मैक्सिमम और कंसिस्टेंट प्रॉफिट हो सके। तो इस वीडियो को एंड तक देखना, ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, मैं गारंटी देता हूँ। आप इस वीडियो को पाँच मिनट देख लो, आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी। तो इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, एक स्टेप बाय स्टेप इसको देखते रहना, क्योंकि मैं अच्छी तरीके से आपको समझाऊंगा। तो चलिए हम लोग अपने वीडियो पर चलते हैं, तो मैं आपको समझाता हूँ किस तरीके से इसे आपको एग्जीक्यूट कराना है। तो उससे पहले हम लोग देख लेते हैं जो आज का हमारा पी एन एल है वो कितना है। ये आज का हमारा जो पी एन एल है वो है चौंतीस सौ अट्ठानवे रुपये और इसका जो सेंसिबल से वेरीफाइड पी एन एल है वो ये रहा, मैंने इसे वेरीफाई करा लिया है। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप इसी ईजिली इसे चेक कर सकते हो। अगर आपको नहीं पता है तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक सीरीज़ चला रहा हूँ बेसिकली, जिसमें मैं एक चार लाख का अकाउंट आपको दिखाऊंगा, उसका पी एन एल दिखाऊंगा साथ ही साथ में, और उसका वेरीफाइड पी एन एल भी दूंगा। हर एक चीज़ मैं आपको दे, देता रहूँगा। अब आप कह रहे होगे कि एक दिन का मैंने इसमें पी एन एल मिस क्यों कर दिया, क्योंकि ग्यारह जून का एक्चुअली मैं भूल गया था, कल मैंने वीडियो भी नहीं बनाई है, तो मैं कल भूल गया था इसे वेरीफाई करना। तो ऐसा आज के बाद कभी नहीं होगा, मैं अश्योरिटी देता हूँ। मैं बेसिकली एक अलार्म सेट कर दूँगा इसके लिए कि मैं वेरीफाई करा लूँ, अगर वीडियो ना भी बनाता हूँ तो भी। तो उसके लिए मैं आपको प्रूफ दे देता हूँ। बेसिकली मैं आपको कॉन्टैक्ट नोट शेयर कर देता हूँ अपना कि मैंने कल कितना, कल बेसिकली लॉस ही हुआ है, फिर निफ्टी पे ट्रेड किया था, पंद्रह सौ दस रुपये का लॉस है। ये बेसिकली होने क्या वाला है, मैं कुछ इस तरीके की ये वाली अकाउंट बना रहा हूँ जिससे कि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तकरीबन आप पाँच से छः परसेंट भी निकाल पाओगे एक महीने में, अलग अलग तरीके की स्ट्रेटजीज को मिक्स करके बहुत ही छोटे अकाउंट पे आप दो लाख के अकाउंट दो लाख के अकाउंट पे भी इस कर पाओगे। तो उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ प्रूफ इसका। तो देखो, मैं आपके आप बहुत सारे लोगों को लगेगा कि आप वेरीफाइड नहीं डाल रहे हो तो फिर कुछ ना कुछ घपला ज़रूर है इसमें कि आपको बड़ा लॉस हुआ होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं उसके लिए एक चीज़ करता हूँ सिंपल सी, आ, ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं, एडिटिंग वगैरह कर देते हैं, तो मैं एक चीज़ करता हूँ, मैं एक स्टॉप लॉस वो स्टॉप वॉच यहाँ पर चला देता हूँ। तो एक चीज़ और, इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि मैं इसी वजह से ये वीडियोस बनाता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग देखते हैं वीडियो को, लाइक करते हैं, तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि इतने सारे लोग मुझे लाइक कर रहे हैं और सब्सक्राइब कर रहे हैं मेरे चैनल को, कमेंट कर रहे हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। और इसी वजह से और भी लोगों का भी भला हो सकता है। तो सब्सक्राइब कर लेना, इस चैनल को ग्रो कराना है मेरी मदद करो। तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब करने से आपको कुछ भी नहीं जाएगा, सब्सक्राइब का बटन दबा दो।
ठीक है, जिससे कि आपको सारी चीज़ें समझ में आती रहेंगी और कोई भी इसमें आ, बिल्कुल भी ट्रिम नहीं होगा वीडियो, कहीं से भी कोई कट नहीं लगा होगा। अब देखिए मैं आपके सामने बिल्कुल डाउनलोड कर रहा हूँ इसको, download place P N L statement ग्यारह जून दो हज़ार चौबीस डाउनलोड, और ये आ गई आपके सामने। और इससे हम लोग खोलते हैं, ये देखिए आप एक बार इसे देखते रहना, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। इसे एक्सेल पर हम लोग तो यहाँ पर देखिए F N O P N L ये रहा आपका पंद्रह सौ दस रुपये माइनस के इसमें दिखा रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, बिल्कुल जेन्यून है। अब बढ़ते हैं हम लोग अपनी स्ट्रेटजी की तरफ और मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपको ये वाली स्ट्रेटजी पर काम करना है। तो सबसे पहले एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, जब भी आप दो स्ट्रेटजीज़ को मिक्सअप कर रहे हो तो उसके उससे पहले आपको एक चीज़ समझनी होगी कि दोनों स्ट्रेटजीज़ का ऑलमोस्ट ड्रॉडाउन सेम होना चाहिए और ऑलमोस्ट जो उसका रिस्क टू रिवॉर्ड है वो भी सेम होना चाहिए। तो मैंने हर चीज़ कैलकुलेट कर ली है, तो मैं उस हिसाब से आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे नॉन डायरेक्शनल वाली स्ट्रेटजी के बारे में। तो उसमें क्या करना है हमें, तो सिंपल सी चीज़ है, मैं आपको बैक टेस्ट सामने के सामने करके दिखा रहा हूँ। एक ही मेरे पास क्रेडिट बचा है, इसके बाद मुझे फिर से लेना पड़ेगा इसका, ठीक है। अब तो इन्होंने बंद कर दिया है, अब अलग तरीके से आप इसका क्रेडिट ले सकते हो। इसमें आपको अनलिमिटेड बैक टेस्ट मिलते हैं, स्टॉक मॉक से ही कर रहा हूँ मैं। इसमें आप सिंपल सी चीज़ करो, फोर्टी रुपीज़ का प्रीमियम यहाँ पर सेल करो, कॉल का एड पोजीशन और पुट का भी सेम आपको करना है, ठीक है। फोर्टी रुपीज़ का ही स्टॉप लॉस रखना है आपको one fifty percent. One fifty percent आपको देखते हैं बड़ा ही लग रहा होगा, लेकिन इससे आप बहुत ही ज़्यादा स्पाइक बचाओ बचा जाओगे। अगर आप ये सोच रहे हो कि इतना बड़ा स्टॉप लॉस क्यों रखा है, मतलब कि अगर आप पचास रुपये की बेच रहे हो कॉल या फिर पुट और आपका स्टॉप लॉस जाएगा एक सौ पच्चीस रुपये, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इससे आप स्पाइक से बहुत ज़्यादा बचोगे। आप एक बार ट्राई करके देख लो। आपने आज से पहले तकरीबन पचास का डाल के आपने सत्तर का, अस्सी का, सौ का ऐसे लगाया होगा। एक बार आप एक सौ पच्चीस का लगा के देखो, आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी कि कितने बार बचाता है। हाँ, जब स्टॉप लॉस लगता है वो बड़ा लगता है, लेकिन बहुत ही अच्छी तरीके से ये आपको बचा भी लेता है। सिंपल एंट्री टाइम हम लोग रखेंगे नौ बज के बीस मिनट पे, ठीक है। इस एक बार मैं आपको इसको चार्ट पर भी समझा दूंगा, जिससे सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। और एग्जिट रखेंगे हम लोग इसका पंद्रह बज के पंद्रह मिनट पे। अब यहाँ पर मैं वन ईयर सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि हमारे पास एक ही क्रेडिट बचा हुआ है, तो एक साल का हम लोग सेट कर लेते हैं। एक बार चेक कर लेता हूँ। चालीस रुपये का कॉल बेचा है, डेढ़ सौ रुपये का एस एल है, और यहाँ पे चालीस रुपये का पुट बेचा है, इसमें भी डेढ़ सौ परसेंट का एस एल है, सॉरी डेढ़ सौ रुपये नहीं, डेढ़ सौ परसेंट का एस एल है। वीकली है, एंट्री हमारी नौ बीस पर है और एग्जिट हमारी पंद्रह पंद्रह पर है। और ये चीज़ किस पर है, बैंक निफ्टी पर। तो अब देखते हैं एक, ठीक है, तो इसे स्टार्ट करते हैं बैक टेस्ट को।
ये देखिए आपका तकरीबन छब्बीस परसेंट का रिटर्न आया है विदाउट हेजेस। अब आप चाहो तो इसमें हेजेस वगैरह भी इंक्लूड कर सकते हो। और एक चीज़ और, यहाँ पर आपको एक चीज़ सेलेक्ट कर लेनी है, यहाँ पर डे सेलेक्ट होंगे आपके, यहाँ पर आपको डी टी ई सेलेक्ट करना है। ये सिर्फ और सिर्फ आपको तीन दिन ही करना है, बाकी दो दिन आप दूसरी स्ट्रेटजी अपनी यूज़ में ले सकते हो, क्योंकि जो आपका मेन थीटा मिलता है वो सिर्फ और सिर्फ मिलता है आपका लास्ट के तीन दिनों में। बाकी के जितना भी रहता है ना वो ज़्यादा अच्छा आपको थीटा नहीं मिल पाता है, तो option selling की स्ट्रेटजी अच्छी तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाती हैं। तो आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ तीन दिन ट्रेड करना है बैंक निफ्टी के लास्ट के, ठीक है। तो अगर आप वेडनेसडे की एक्सपायरी है तो Monday, Tuesday and Wednesday. Twenty six percent अगर आपको रिटर्न कम लग रहा है तो सिंपल सी चीज़ करो, मैं बताता हूँ आपको क्या करो। आप एंजल पर आ जाओ, बैंक निफ्टी, और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना है। ऑप्शन चेन, अगला कॉन्ट्रैक्ट ले लेता हूँ उन्नीस जून का, या फिर इसी एक्सपायरी का रहने देता हूँ क्योंकि अभी तो कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, इसे सेल कर देता हूँ बास्केट मोड ऑन करके। अ, चलो मैं अगली एक्सपायरी दिखाता हूँ क्योंकि इसमें प्रीमियम सही से दिख नहीं रहे हैं तो आपको अंदाज़ा नहीं लग पाएगा। तो सेल किया इसे, ठीक है, और इसे भी हमने सेल कर दिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अभी आपको देखो रिक्वायर्ड मार्जिन दिखा रहा है वो इक्यानवे हज़ार के समथिंग दिखा रहा है, ठीक है। तो आपको सिंपल सी चीज़ करनी है, आपको हेजेस बाय करने हैं। जितनी दूर का हेजेस बाय कर लोगे कोई दिक्कत नहीं है। देखो अब आपका कितना आ जाएगा, अड़तालीस हज़ार रुपये के समथिंग आ जाएगा। तो इससे क्या हुआ, इससे आपका जो रिटर्न है ना वो ऑलमोस्ट डबल नहीं तो आप वन पॉइंट सेवन कह सकते हो, इतना हो जाएगा। जो आपका छब्बीस परसेंट का रिटर्न दिखा रहा है वो आपका चालीस परसेंट तक पहुंच जाएगा, क्योंकि थोड़ी बहुत इसमें हेज कॉस्ट भी आएगी। हेज कॉस्ट ज़्यादा नहीं आती है, मैं आपको अश्योर कर देता हूँ इस चीज़ के लिए, क्योंकि बहुत बार तो ऐसा होता है, मेरे साथ खुद ऐसा हुआ है कि हेजेस जब मैंने लिए हैं और एक तरफ, क्योंकि डायरेक्शनल स्ट्रेटजी ऐसे ही तो, वो नॉन डायरेक्शनल ऐसे ही तो होती है कि जब आपका कॉल कट गया लेकिन आपका हेज डला रहेगा, तो अगर आप हेज को डाले रहोगे तो बहुत टाइम वो भी प्रॉफिट दे जाता है, क्योंकि बहुत तेज़ी से तेज़ी से कभी कभी मार्केट शूटअप होता है तो उससे आपका एस एल भी कटता है लेकिन आपका हेज भी प्रॉफिट देने लगता है, तो आप उसे कवर कर लो, उसमें भी आपका बच जाता है कभी कभार। लेकिन ये कभी कभी होता है, लेकिन कभी कभी की वजह से आपका काफ़ी हेज कॉस्ट बच, बचती है, मतलब थोड़ा बहुत प्रॉफिट इंक्लूड हो जाता है। तो इसलिए मैं वन पॉइंट सेवन परसेंट का एक आंकड़ा ले रहा हूँ, टू एक्स नहीं कर रहा हूँ इसे। लेकिन आप क्या करो, अगर किसी के पास ठीक ठाक कैपिटल है तो उसको बेस से ही मान के चलना चाहिए, क्योंकि इतना ही मिलता है। अगर आप ऐसा समझो कि किसी के पास चार लाख रुपए हैं, ठीक है, सिंपल सी चीज़ बता रहा हूँ, उसने क्या किया, चार लाख रुपए का इंडेक्स फंड ले लिया, ई टी एफ ले लिए, उसको ईजिली, या फिर और भी कोई किसी में इन्वेस्ट कर दिया जिसमें उसको ईजिली पंद्रह परसेंट मिल जाएगा कहीं ना कहीं से। अगर बहुत अलग अलग तरीके के शेयर ब्लू चिप्स में भी इन्वेस्ट कर देगा, पंद्रह परसेंट ऐसा मिल गया। फिर उससे कर देगा वो प्लेज, प्लेज करने के बाद उसको नब्बे परसेंट की हेयर कट पर तकरीबन उसको आ, वही मिल जाएंगे रुपए तीन लाख सत्तर हज़ार के समथिंग उसको रुपए मिल जाएंगे, तीन लाख साठ हज़ार के समथिंग उसको रुपए मिल जाएंगे। उस पर क्या करेगा, उस पर वो करेगा लेवरेज। लेवरेज का मतलब हेजेस बाय करने के बाद इस तरीके की स्ट्रेटजीज काम करेगा। पंद्रह परसेंट वहाँ से मिल गया, इस इस तरह की स्ट्रेटजी से उसने गिर, गिरी हुई हालत में भी थर्टी परसेंट भी निकाल लिया, तो फिफ्टीन प्लस थर्टी परसेंट बहुत ही कम रिस्क लेके ईजिली उसका पैंतीस पैंतालीस से पचास रिटर्न बन जाएगा विदाउट कंपाउंडिंग। कंपाउंडिंग क्या होती है, जब आप हर एक मंथ में प्रॉफिट कमा रहे हो, फिर उससे जब आपकी कैपिटल बढ़ेगी तो फिर उसे भी आप इन्वेस्ट एक तरीके से करोगे, इन्वेस्ट नहीं उससे भी आप ट्रेड करोगे तो उससे आपका रिटर्न और बढ़ेगा। तो ईजिली आप सिक्सटी परसेंट अचीव कर सकते हो, सिक्सटी नहीं तो फिफ्टी फाइव परसेंट अचीव कर सकते हो। तो ये एक रियलिटी है मार्केट की, मैं रियलिटी चेक दे देता हूँ क्योंकि इतना ही मिलता है, आ, तो इस तरीके से होता है। तो ये तो हो गई हमारी नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटजी। अगर आपको ये अच्छी लगी है तो आप इसे कर लो। अब बात करते हैं कि आपको डायरेक्शनल में क्या करना है। डायरेक्शनल में देखो, सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि option selling का बेस क्या है, ठीक है। बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि option selling का बेस क्या है। Option selling का सिर्फ और सिर्फ एक ही बेस है कि आप भले ही अपनी ट्रेंड सही से ना पकड़ पाओ, अपने स्ट्राइक्स को सही से ना पकड़ पाओ, मार्केट को सही से कैचअप ना कर पाओ, बस उसमें एक चीज़ अच्छी मिल रही है आपको, वो है थीटा। अगर आप उसे सही से करते हो, मतलब उसके साथ रिस्क रिवॉर्ड सही से रखते हो, तो आपको हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट देगा ही देगा। बस उसके लिए आपको क्या चाहिए रहता है, सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ चाहिए रहती है, आपको कहीं से कुछ इंडिकेट करने वाले चाहिए रहता है। इंडिकेटर मैं नहीं बताऊंगा, उससे भी एक अच्छी चीज़ बताऊंगा, ओ आई का डेटा, और उसमें भी चेंज इन ओ आई, और उसमें भी एक अलग तरीके से आपको पढ़ना है। आ, किस तरीके से ओ आई का डेटा पढ़ोगे मैं आपको बताता हूँ। अब देखो ट्रेंडिंग के लिए बेस्ट रहेगा वो। यहाँ पर अगर आप आओगे इसकी वेबसाइट पर, सेंसिबुल की वेबसाइट पर, तो इसमें थोड़ी दिक्कत आती है क्योंकि इसमें सही से लिख कर नहीं आता है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो इसमें ओ आई लैख में लिख कर आता है, तो इससे थोड़ी दिक्कत होती है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सीधे आ जाओ एन एस ई के ऑप्शन चेन पर, ऑप्शन चेन डालो गूगल पर और आपको मिल जाएगी ऑप्शन चेन, ठीक है। इस पर आ जाओ, बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन सेलेक्ट कर लेते हैं। अभी क्या होगा, अभी एक्चुअली बैंक निफ्टी आज एक्सपायर हो गई है तो सारी दिक्कतें आ गई होंगी, तो मैं निफ्टी को एक बेस मान के बता देता हूँ आपको। करना बैंक निफ्टी पर ही है। आ, देखो दोनों चीज़ें आपको सेम पर करनी है, आप चाहे बैंक निफ्टी ऑप्ट कर लो या फिर निफ्टी ऑप्ट कर लो, जो आपको अच्छा लगता है वो आप चुन सकते हो, ठीक है। तो मैं बैंक निफ्टी प्रेफर करूँगा, लेकिन अभी क्या है, अभी एक्सपायर हो चुका है बैंक निफ्टी आज, तो इसीलिए जीरो जीरो सारा दिखा रहा होगा, चेंज इन ओ आई सही से दिखाएगा नहीं। तो मैं निफ्टी से आपको समझा देता हूँ, बाकी सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। तो ये चीज़ आपको कब करनी है, नौ बज के उन्नीस मिनट पे आपने एग्जिट ले ली उस वाली एंट्री पर, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एंट्री ले ली उस वाली स्ट्रेटजी पर, तो अब आपको क्या करना है, सिंपल सी चीज़ करनी है, आपको चुनने हैं ए टी एम ऑप्शन, मतलब ए टी एम आप स्ट्राइक चुननी है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, चेंज इन वाई का सम करना है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ किस तरीके से, जैसे कि आ, ये देखिए मैं कैलकुलेट खोल कैलकुलेटर खोल लेता हूँ।
आपको तीन स्ट्राइक चुननी है, एक छत्तीस हज़ार चार सौ चौंतीस ये वाली स्ट्राइक है, तीनों ओ टी एम्स हैं जो भी उस टाइम पर हों आपकी अवेलेबल, जैसे कि ये है, ये है, ये है। आपको तीनों का सम करना है, या फिर आप चाहो तो पाँच का कर सकते हो, जितना ज़्यादा कर लोगे उतना बढ़िया रहेगा बस, लेकिन पाँच या छः से ज़्यादा मत करना, फिर उतना आपको दिक्कत आ जाएगी। छत्तीस हज़ार चार सौ चौंतीस प्लस एक तीस एक सौ तिरानवे प्लस पचास हज़ार, ये आ गया आपका दो लाख सोलह हज़ार। अब आपको सेम चीज़ करनी है यहाँ पर इस साइड, ठीक है। तो अब मैं देखता हूँ इस साइड कितना है आपका, एक छियानवे, ये रहा बासठ, सत्रह और चौवन, तकरीबन ये आपका हो जाएगा। आ, सब कुछ बता ही देता हूँ, ठीक है। चौवन, सत्रह हज़ार प्लस बासठ हज़ार, एक लाख तैंतीस हज़ार। अब देखो सिंपल सी चीज़ है कि जहाँ भी ओ आई का वेटेज ज़्यादा है, ठीक है, जैसे कि कॉल साइड वेटेज ज़्यादा है, तो फिर आपको क्या करना है, सिंपल चीज़ होती है कि जहाँ भी चेंज इन ओ आई ज़्यादा बढ़ रहा है वहाँ का वेटेज ज़्यादा हो रहा है, तो जहाँ भी कॉल जिस साइड भी चेंज इन ओ आई ज़्यादा हो उसको आपको शॉर्ट करना है। जैसे कि अभी देखो आपने ट्रेंड देखा ही होगा मार्केट का कि अभी क्या हो रहा है, मार्केट तेज़ी से नीचे आया था लास्ट टाइम में। अगर मैं आपको दिखाऊँ सही से तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए इस हिसाब से मार्केट थोड़ा चेंज हुआ, तो इसीलिए क्या हुआ, कॉल्स पर जितने भी ओ आई थे वो बढ़ने लगे, मतलब कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा कॉल शॉर्ट करने लगे। देखिए ये बेसिकली एक इंडिकेटर ही है, लेकिन अच्छा इंडिकेटर है, इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी लॉन्ग टर्म में अपनी स्ट्रेटजीज को चलाने में। और अब देखते अब बात करते हैं, आपने शॉर्ट तो कर दिया, ठीक है, कॉल शॉर्ट कर दिया, अब कौन सी कॉल शॉर्ट करनी है आप आपको वो भी समझना पड़ेगा, ठीक है। तो आपने क्या किया था वहाँ पर, आपने दोनों का सम किया था, चालीस चालीस रुपये की आपने कॉल और पुट सेल करी थी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको साठ रुपये का प्रीमियम सेलेक्ट करना है। तो मैं बता देता हूँ किस वजह से होगा ये चीज़, ठीक है। ये इसलिए होगा क्योंकि वहाँ पर आपका एस एल जो लगेगा वो लगेगा तकरीबन वन पॉइंट फाइव का, ठीक है। साठ, अगर आपकी चालीस रुपये की चीज़, पचास रुपये की चीज़ है तो एक सौ पच्चीस का एस एल है। तो सेम चीज़ आपको यहाँ पर करनी है, साठ रुपये का ऑप्शन सेल करना है, लेकिन यहाँ पर आपको इंटू टू डबल का एस एल लगाना है। एक बार फिर से समझ लीजिए, वो वाली आपको समझ में आ गई होगी, मैं क्योंकि मैंने बिल्कुल आपको लाइव करके दिखाया है। आपको चालीस रुपये का सेल करना है कॉल ऑप्शन, डेढ़ सौ परसेंट का एस एल है ना। अगर मैं आपको डेढ़ सौ परसेंट निकाल कर दिखाऊं इसका, तो चालीस multiplied by one point five, sorry forty multiplied by two point five, hundred rupees के समथिंग इसका एस एल बैठा। अब आपको साठ रुपये की जब आप सेल कर रहे होगे तो आपको क्या करना है, इंटू टू का एस एल लगाना है, तो एक सौ बीस रुपये का आपका उसका एस एल बैठेगा। तो इस तरीके से होगा। अब देखो इसमें क्या होगा, इससे एक चीज़ होगी कि जब भी मार्केट ऊपर या फिर नीचे करेगा तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। अगर मार्केट चलता है बहुत तेज़ी से ऊपर तो आपकी भले ही कॉल कट जाएगी लेकिन आपको लॉस नहीं आएगा, है ना, क्योंकि एक तो पुट आपकी नीचे से प्रॉफिट दे रही होगी, है ना, जो आपकी स्ट्रैंगल वाली होगी, और साथ ही साथ में जो आपने ओ आई के हिसाब से शॉर्ट किया होगा वो भी आपको प्रॉफिट दे रही होगी, क्योंकि जब भी ट्रेंड आने वाला होता है तो ओ आई डेटा को पता चल जाता है, पचासी परसेंट टाइम आप मान के चलो तो पता चल जाता है। बाकी ड्रॉडाउन तो हर एक स्ट्रेटजी में होते हैं, इसमें भी आपको कभी ना कभी तो लॉस होगा ही, थोड़ा बहुत ही होगा, बस आपको वही टेक केयर करना है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इस स्ट्रेटजी में आपको लॉस नहीं होने वाला है, इसमें भी थोड़ा बहुत लॉस होगा, वो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। आप सिंपल सी चीज़ करना, एक ऐसा ब्रोकर सेलेक्ट कर लो जो आपको चार्जेस नहीं लगते हों, जिस पे जिस पे ब्रोकरेज नहीं लगती हो, ठीक है। जैसे कि कोटक सिक्योरिटीज़ है और फिनवासिया भी है शायद, उसमें भी आप एक बार चेक कर सकते हो। तो उसमें क्या है, उसमें आपकी ब्रोकरिंग ब्रोकरेज नहीं लगेगी, तो आपके साल भर के तकरीबन तीस हज़ार के समथिंग के रुपए आपके बच जाएंगे, बीस पच्चीस तीस हज़ार रुपये आपके बच जाएंगे ईजिली। तो आप वो वाले ब्रोकर सेलेक्ट कर सकते हो। तो अगर आपकी छोटी कैपिटल है तो तो वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो ये एक कंप्लीट प्लान है जिससे कि आपको बहुत ही ज़्यादा मदद मिलने वाली है आपके पूरे के पूरे ट्रेडिंग करियर में। आपको option selling बहुत ही ईजी हो जाएगी, आपको ड्रॉडाउन की लंपीनेस जो है बिल्कुल भी ख़त्म हो जाएगी। तो इससे आपको ट्रेड करना है, आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना, पूरा वीडियो देख ही लिया है। तो मिलता हूँ कल के एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।